स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दीदी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, बच्चों की पढ़ाई से लेकर शादी तक का खर्च देगी सरकार। जी हाँ, आप जल्द से जल्द बनवा लें लेबर कार्ड। आपको बता दें दीदी कि आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि ग्रामीण इलाकों से ही दीदी हमारी रहती हैं समूह में जुड़ी। आप लोग अपने घर में जो लोग पात्र हैं उन्हें लेबर कार्ड जरूर बनवा दें। जी हाँ, इस योजना का लाभ देश के हर राज्य में मिलता है। राज्य सरकारों ने अपने हिसाब से कानून बनाया है जिसके अंतर्गत मजदूर कार्ड के लिए अप्लाई करना होता है। श्रमिकों को सरकारी योजनाओं का लाभ देने के लिए राज्य सरकारों की तरफ से श्रमिक पंजीकरण किया जाता है। केंद्र या राज्य सरकारें श्रमिकों के लिए कई योजनाएं चलाती हैं। इन योजनाओं का लाभ उचित लाभार्थियों तक पहुंचे, इसके लिए सबसे पहले पंजीकरण किया जाता है। उत्तर प्रदेश सरकार इसी के तहत यूपी श्रमिक पंजीकरण करती है। पंजीकरण के तहत मजदूर कार्ड बनाया जाता है और सुविधाओं का लाभ दिया जाता है। इस कार्ड के जरिए राज्य सरकार अपने श्रमिकों को कई तरह की आर्थिक सहायता देती है। पंजीकरण और मजदूर कार्ड बनाने के लिए कुछ योग्यताएं हैं। इसमें आवेदन करने के लिए वाले व्यक्ति की उम्र 18 से 60 साल तक होनी चाहिए। यह कार्ड बनवाने की सुविधा सिर्फ गरीब मजदूर वर्ग के परिवारों को दी जाती है। श्रमिकों के बच्चों को पढ़ाई के लिए भी आर्थिक मदद दी जाती है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आप दीदी अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाके करवा सकती हैं। जी हाँ, आवश्यक दस्तावेज कौन-कौन से लगते हैं पहले इसके बारे में विस्तार से जान लीजिए। मजदूर कार्ड बनाने के लिए कुछ ज़रूरी दस्तावेज होते हैं जिसके आधार पर कार्ड आसानी से बनवाया जा सकता है।
मजदूर कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी दस्तावेज आधार कार्ड है, जो सभी के पास होते हैं। आधार कार्ड अनिवार्य है, जिसकी मदद से मजदूर कार्ड बनता है। किसी परिवार में किसी एक व्यक्ति ही व्यक्ति का मजदूर कार्ड बनेगा, इसलिए उन्हें सभी ज़रूरी कागजात जमा करने होंगे। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए इन कागजातों को अपलोड करना होता है, जो आपको दीदी सीएससी सेंटर पे जाकर करवाना होगा। मजदूर का अपना बैंक अकाउंट होना चाहिए, जिसमें आर्थिक मदद भेजी जाती है। मोबाइल नंबर भी ज़रूरी है, जिस पर योजना से जुड़ी जानकारी दी जाएगी या पेमेंट का ओटीपी भेजा जाता है। राशन कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो और श्रमिक प्रमाण पत्र होना जरूरी है। जिस व्यक्ति के एक साल में नब्बे दिन का श्रमिक कार्य किया हो, वह इस योजना के अंतर्गत पंजीकरण करा सकते हैं। जी हाँ दीदी, आप कहीं भी अगर नब्बे दिन काम किए हैं, आपके हस्बैंड या आपके जो पति होते हैं, तो आप उनसे साइन करवा लीजिएगा नब्बे दिनों का। जी हाँ, योजना का लाभ कैसे ले सकते हैं? इस योजना का लाभ देश के हर राज्य में मिलता है। आपको अवगत करा दें कि राज्य सरकारों ने अपने हिसाब से कानून बनाया है, जिसके अंतर्गत मजदूर कार्ड के लिए अप्लाई करना होता है। कोरोना के दौरान केंद्र सरकार ने श्रमिकों के लिए मुफ्त अन्य योजना चलाई है, जिसका फायदा मजदूर कार्ड के आधार पर दिया जाता है। इसके अलावा मजदूर कार्ड धारक व्यक्ति को दो रुपये किलो गेहूं मिलता है। इस योजना के जरिए मजदूर अपने बच्चे के लिए छात्रवृत्ति, प्रसूति के दौरान होने वाला खर्च, शुभ शक्ति योजना, आवास योजना, गंभीर बीमारियों का इलाज का फायदा उठा सकते हैं। केंद्र या राज्य सरकार की तरफ से चलाई जाने वाली आवास योजना का लाभ मजदूर कार्ड धारक श्रमिकों को मिलता है। सरकार की तरफ से मजदूरों की एक पूरी लिस्ट जारी की गई है, जिसमें बताया गया है कि कौन से लोग इसका लाभ उठा सकते हैं, किसे मिलता है फायदा। आइए जानते हैं वीडियो में। जैसा कि दीदी आप सभी को अवगत कर दें कि कारपेंटर, राजमिस्त्री, सड़क निर्माण में लगे मजदूर, लोहार, बिल्डिंग मजदूर, चौकीदार, मोची, ईंट की चिमनी पर काम करने वाले मजदूर, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, रंगाई पुताई करने वाले, पत्थर तोड़ने वाले, कारीगर आदि इस योजना के तहत मजदूर कार्ड बनवा सकते हैं और सरकारी मदद का लाभ उठा सकते हैं।
जैसा कि दीदी हमारे स्वयं सहायता समूह में दीदी जो है वो अधिकतर श्रमिक ही होती हैं। उनके परिवार में सभी लोग श्रमिक का ही काम करते हैं। इसीलिए श्रमिकों को सरकारी योजना का लाभ देने के लिए राज्य सरकारों की तरफ से श्रमिक पंजीकरण किया जाता है। तो अगर दीदी आप अपने घर में श्रमिक पंजीकरण नहीं कराई हैं तो जल्द से जल्द करवा दीजिए और लेबर कार्ड जरूर ही बनवा लें, इसके बहुत से फ़ायदे मिलते हैं। दीदियों को नहीं पता था तो अगर इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा तो आप लोग जल्द से जल्द लेबर कार्ड जरूर बनवा लें। केंद्र या राज्य सरकारें श्रमिकों के लिए कई योजनाएं चलाती हैं जो हमारी दीदियों को नहीं पता होता है, इसीलिए हमारी दीदी श्रमिक करती रह जाती हैं, उनको किसी योजना का लाभ नहीं मिल पाता है। तो आप सभी को अवगत कर दें कि प्लीज़ जल्द से जल्द अपने परिवार में अगर कोई योग्य है लेबर कार्ड बनवाने के तो आप लोग लेबर कार्ड जरूर बनवा लें। इन योजनाओं का लाभ उचित लाभार्थियों तक पहुँचे, इसके लिए सबसे पहले पंजीकरण किया जाता है। तो आपको पंजीकरण पहले सबसे पहले करा लेना चाहिए। आपको जाना कहाँ होगा? अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर पर। उत्तर प्रदेश सरकार इसी के तहत यूपी श्रमिक पंजीकरण कराती है। पंजीकरण के तहत मजदूर कार्ड बनाया जाता है और सुविधाओं का लाभ दिया जाता है। इस कार्ड के जरिए राज्य सरकार अपने श्रमिकों को कई तरह की आर्थिक सहायता देती है। पंजीकरण और मजदूर कार्ड बनाने के लिए कुछ योग्यताएं, इसमें आवेदन करने वाले व्यक्ति की उम्र 18 से 60 साल तक होनी चाहिए। यह कार्ड बनवाने की सुविधा सिर्फ गरीब मजदूर वर्ग के परिवारों को दी जाती है। श्रमिकों के बच्चों को पढ़ाई के लिए भी आर्थिक मदद दी जाती है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा, कहाँ पे जाकर? सीएससी सेंटर पर। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपसे आशा करती हूँ दीदी कि आपके मोबाइल पे जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं सभी को शेयर कर दीजिए, क्योंकि स्वयं सहायता समूह की दीदियाँ सभी अधिकतर मजदूर घर से ही होती हैं जो समूह का गठन करती हैं। तो आपसे निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें जितने भी आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप है। तो धन्यवाद। जय आजीविका।